तराना से अमरे संबाद दाता कल्यान सिंग तोमर की रिपोर्ट बाबा का आशीरबाद लेकी मंगल कामना सिरी भैरब अश्टमी त्योहार बाबा भैरब के भक्तों को नगर के भैरब मंदर पर आज सुबै से ही भक्तों की बिलो मड़ रही थी इस मौके पर मंदर पर विशेष रूप से साथ सज्जा की गई थी बाबा भैरब की आरती विशेष पूजा इस्थानिये माली धर्म साला में प्रदीप माली द्वारा विशेष प्रसादी बा भंडारे का आयोजन किया गया माने ताहे कि काल भैरब अश्टमी के दिन जो भक्त भगवान काल भैरब की पूजा अरचना करव वबास करते हैं बाधवान काल भैरब अश्टमी को साथना के लिए कठन मानी जाती है मानेता है कि काल भहरव अश्ट्रमी के दिन जो भक्त भगबान काल भहरव की पूजा अर्चना का रूबास करते है भगबान काल भहरव उसका सभी प्रकार के रोग दोर दूर करते है हिंदू मानेता के मताबिक सिप का अपमान सवरूप मार्क सीस महीने में कृष्ण पक्ष की अश्टमी को भगबान संकर के अंस से भैरप की उत्पत्ती हुई इसलिए स्थिती को काल भैरप अश्टमी नाम से जाना जाता है सुल्तान पूर सुह हमारे संबाद्दाता नहीम खान की रिपोर्ट सेकलो चात चात्राओं की जान से हो रहा है खिलबाड सुल्तान पूर नगर से लगे आगवासी बाहुल ग्राम उम्रई बहरा मैं इस्थानी है सास की मादमिक साला आए दिन सुर्खियों में है इसका मुक्च कारण वहाँ पर अध्यान कर रहा है चात चात्राओं अपनी जान हतेली पर रखकर सिक्षा पराप्त कर रहे है प्रदेश सरकार चाहे कुछ भी कहे प्रदेश के गरीब बच्चों के लिए सिक्षा के छेत्र में अभी तक कोई परिवर्तन देखने को नहीं मिला है कई स्कूल में पढ़ने के लिए अध्यापक नहीं है तो कहीं प्रदेश में कई इस्तानों पर स्कूल भवन नहीं होने से बच्चों को पेड़ की छाया में बैठकर अपनी पढ़ाई कर रहे हैं इसा मामला ही सामने आया है सुल्तानपूर के ग्राम उम्राई बैरा में छटवी से लेकर आठवी तक के 164 से नमी केलास से लेकर दसवी तक के 116 चात्राएं सिक्षा प्राप्त कर रहे हैं सच्चा यह है कि बरसों से पुरानी बना इसकूल भवन जो की खंडर हो चुका है बरसात के मौसम में छट पर से पानी बांध कर बैठना पड़ता है और बरसात के मौसम में पूरे भवन के अंदर पानी भर जाता है इस भवन की छट में कई जगए तो दरार है पड़ चुकी है बिगत तीन बरस पूर राजज सासन ने नया भवन बनाने के लिए एक करोड की रासी सुईकृत की थी राज सासन के बिगत दस बरसों का रिकार्ड यह रहा कि निर्मान कारीर के ठेकेदार सत्ता पक्ष के गुल में कारूना है अमें बहुत डल लागता आप बहुत डल लगवरा थैस के लिगता नई बनने के बाद भी आपको नहीं किया है का रहा मेरे को सर यहां पर चटी किलास में नंद किलास में पढ़ती आ रही हूं लेकिन यह स्कूल हमारा वो बिल्डिंग बन चुकी है लेकिन उसमें हम सरकार बन तो गई है लेकिन देना ही पा रही हैं को लेकिन इसमें हम बैड़ते बहुत दिक्कात आती है हम एक किलास में तीन-त तो आप तो इसमें तो बहुत खत्रा ही नहीं है पार इसके टाइम पे सार चट भी चूता आए बेठने के वस्ता नहीं तो नई बिल्डेंग अपने हैं इसकारण सबी बच्चो को कुछ तो पढ़ा है अपन तो काफी बच्चे हैं कितने बच्चे हैं यहां पर जो पार रहा है और नाइन्थ में नाइन्थ टैंथ में 111 यह बिल्डिंग हैंडोबर क्यों नहीं की गई यह क्या कारण नहीं है सर वो आते हैं ठेकेदार तो वो केते हैं यह कूपर वो जो हौल है वो थोड़ा कम अनकंप्लीट है इस कारण से तो कि देवास से हमारे संबाद आता जीवन पंचाल की रिपोर्ट बिलाव अली के प्रात्मिक विद्ध्यालाय में असंतुलित हो का टेक्टर गोसा है इसमें तीन बच्चों को आई चोट जेने देवास चिकस्याला एम जीएम में पहुचा गया पोलिस जाज कर रहा ही पूरे मामले की MP थाना देवास का पू